Hello and welcome student. Student आज की वीडियो फिर से हमारी एमसीक्यूज बेस्ड रहेगी, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। ये भी क्वेश्चन जो भी हैं आपके exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जो कि veternary assistant और फॉरेस्टर होगा। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए एंड तक बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आपका है the capital of Lakshadweep is. Lakshadweep की कैपिटल जो है सबको पता है, वो है कावरती। कौन है? Kavaratti is the capital of Lakshadweep. ठीक है, अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे ही अराइज होता है कि पोर्ट ब्लेयर, पोर्ट ब्लेयर किसकी कैपिटल है? पोर्ट ब्लेयर भी किसकी कैपिटल है? लक्षद्वीप आइलैंड है, तो आइलैंड की कैपिटल आपके पास लक्षद्वीप है, आइलैंड लक्षद्वीप है, उनकी कैपिटल कावरती थी। पोर्ट ब्लेयर किसकी कैपिटल है? पोर्ट ब्लेयर कैपिटल है अंडमान एंड निकोबार की। किसकी है? अंडमान एंड निकोबार। ठीक है, याद रखें। अगला है यहाँ पर सिलवासा किसकी कैपिटल है? ठीक है, ऐसी चीज जिसकी कैपिटल जो है वो है सिलवासा। सिलवासा है दादर एंड दादरा एंड नागर हवेली की। किसकी? दादरा एंड नागर हवेली। ठीक है, नागर हवेली की, याद रखें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि Mughal emperor Jahangir was the son of. Mughal emperor Jahangir किसका बेटा था? अकबर का। तो अगर पता लगाना हो कि, कि कौन सा किसका बेटा है, तो आपके लिए कोड है B H A J S A B. ठीक है, बादशाह, बादशाह बी कर ले। बी से आ गया बाबर, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का बेटा अकबर, अकबर का बेटा जहांगीर, जहांगीर का बेटा शाहजहां, शाहजहां का बेटा औरंगजेब, फिर आता है बहादुर शाह जफर। ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का बेटा अकबर, अकबर का बेटा जहांगीर, जहांगीर का बेटा शाहजहां, शाहजहां का बेटा औरंगजेब, उसका आ जाएगा आपके पास लास्ट रूलर जो था वो था बहादुर शाह जफर। ठीक है, इस तरह से याद रख सकते हैं बादशाह बी कोड करके कौन सा किसका बेटा है, इस तरह से आप किसी का भी पता लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 182 कह रहा हूँ among the following treated Kashmir as its summer capital. इनमें से कौन था जो कश्मीर को अपनी समर कैपिटल की तरह ट्रीट करता था? वो था जहांगीर। ठीक है, जहांगीर कुल थर्टीन टाइम आया है यहाँ पर, और औरंगजेब कितनी बार आया है? एक बार। ठीक है, लास्ट वीडियो में इसमें मिस्टेक हो गई थी, याद रखेंगे। और शाहजहां सॉरी अकबर कितनी बार आया है? अकबर आपका यहाँ पर थ्री टाइम आया था। ठीक है, याद रखेंगे कितने टाइम आया था? थ्री टाइम्स। ठीक है, चलिए Next question, how many time did Jahangir visit Kashmir? अभी अभी जस्ट पढ़ा थर्टीन टाइम, ठीक है। कितनी बार आया? थर्टीन टाइम आया था जहांगीर। जहांगीर ने यहाँ पर ना बहुत कुछ डेवलप किया, जैसे शालीमार, निशात बाग और भी अलग-अलग जगहें जहाँ पे उसने काम किया, ठीक है, बनाया, क्योंकि वो आदमी ऐसा था जो कि नेचर की तरफ बड़ा जल्दी अट्रैक्ट होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि which among the following is the local name of winter season in Kashmir. Winter season का, अ, कश्मीरी लैंग्वेज में क्या नाम है, ठीक है, किस नाम से विंटर सीजन को माना जाता है? तो वह है वंदा। वंदा हो गया विंटर, वंदा क्या होता है? विंटर। सोंथ क्या होता है? सोंथ हो गया स्प्रिंग, ठीक है, सोंथ क्या हो गया? स्प्रिंग। बड़ी बार पूछता है ऐसे क्वेश्चन, सोंथ क्या होता है? सोंथ, ऐसे सोंथ ऐसे स्प्रिंग याद रखोगे आप, ठीक है। और शिशुर, शिशुर किसे कहते हैं? जल्दी से कमेंट करें। शिशुर अगर आपको पता है तो कमेंट करें। शिशुर का मतलब होता है एक्सट्रीम कोल्ड। क्या होता है? एक्सट्रीम कोल्ड, याद रखेंगे। और ग्रीष्म, ग्रीष्म किसे कहते हैं? ग्रीष्म गर्मियों को। तो वंदा किसे कहते हैं? ये समर आ गया, ठीक है। और वंदा, वंदा किसे कहते हैं? जल्दी से कमेंट करें। सॉरी अभी तो पढ़ा वंदा आपका क्या आ गया? कोल्ड सीजन को वंदा कहते हैं। कोल्ड को वंदा, एक्सट्रीम कोल्ड को कहते हैं। शिशुर स्प्रिंग को, सोंथ और गर्मियों को, गर्मियों को क्या कहते हैं? सॉरी समर को क्या कहते हैं? शिश, अ, क्या कहते हैं? सॉरी, अ, ग्रीष्म कहते हैं, ठीक है। ये तो हो गया, ठीक है। हैरत, ठीक है, हैरत किसे कहते हैं वो आप कमेंट करेंगे। चलिए, the Neelam river meet Jhelum river at. Neelam जो है, नीलम रिवर ट्रिब्यूटरी है किसकी? किसकी ट्रिब्यूटरी है? झेलम की। और कहाँ जाके उसके साथ मिलती है? मुजफ्फराबाद, पाकिस्तान का एरिया जहाँ जाके मिलती है। आप कमेंट में बताएं नीलम रिवर का सेकंड नेम क्या है? Second name of Neelam river, किस रिवर, इस रिवर का सेकंड नेम क्या है? जल्दी से बताएं किस नाम से पुकारी जाती है। इसका सेकंड नेम ना किशन गंगा है। ये बॉर्डर भी बनाती है, बॉर्डर में पाई जाती है, ये पीओके वाले एरिया में इसका मेन पार्ट पाया जाता है। और ये बॉर्डर बनाता है हमारा और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के साथ। और नीलम रिवर की अगर बात करें, इसको किशन गंगा भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? किशन गंगा कहते हैं। तो आप कमेंट में बताएंगे इसका ओरिजिन कौन सी जगह से होता। चलिए एक और बात, आप मुझे यहाँ बताएं कि लद्दाख में कौन-कौन से रिवर पाए जाते हैं। लद्दाख में ना एक रिवर पाया जाता है जी इंदुस, सबको पता है। दूसरा कौन सा था? ज़ंस्कर, ठीक है, ज़ंस्कार रिवर। और शाइलोक से डेड रिवर के नाम से भी पुकारा जाता है। और साथ ही में एक और है तसप्पर, ठीक है, या तसरप कह सकते हो, ठीक है। ये आ गया T S A R A P, याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है मेज और wheat are the prominent crop of which area. Maize और वीट कौन से एरिया में ज़्यादा एक्सट्रीम यूज़ की जाने वाली क्रॉप्स है, वो है जम्मू रीजन की, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका इसी पे बेस्ड क्या है, कश्मीर की क्रॉप्स के नाम बताएं, प्रोमिनेंट क्रॉप्स ऑफ कश्मीर। सबसे पहले आ जाती है आपके पास राइस, सिर्फ सेफ्रॉन नहीं है, ओनली क्रॉप सेफ्रॉन नहीं है, राइस भी है। सेकंड नंबर पे वीट आती है, ठीक है, मगर वीट को ये लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करते, ठीक है। उसके बाद आपके पास, अ, मेज़ भी आ जाती है, ठीक है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट में अदर क्रॉप्स आगे आ जाती हैं आपके पास जो यहाँ यूज़ करते हैं, मिलेट्स, क्या यूज़ करते हैं, मिलेट्स यूज़ करते हैं, पल्सीज होती हैं, पल्सीज हो गया, ठीक है, और बेरली हो गया, ठीक है, बेरली हो गया, ठीक है, एक्सेट्रा। बहुत सारी क्रॉप कश्मीर रीजन पे भी उगती हैं, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे लद्दाख में, लद्दाख में कौन-कौन सी मेन जो आपके पास प्रोमिनेंट क्रॉप मिलती है, कौन-कौन सी हैं लद्दाख में, वो है मिलेट्स, क्योंकि कश्मीर, अ, लद्दाख में ना सिर्फ चार मंथ का सीज़न रहता है, इसमें उगती हैं, ठीक है। इस वजह से वहाँ पर कम ही क्रॉप्स होंगी, इसमें मिलेट्स हो गया, बार्ले हो गया, ठीक है, और साथ में वीट और कुछ फ्रूट्स वगैरह भी वहाँ पर होते हैं, ठीक है, एप्रीकॉट भी, ठीक है। Next question, who signed the who signed Jammu and Kashmir instrument of accession, किसने किया था? हरि सिंह ने, ठीक है। ये तो इजी था, मगर हरि सिंह ने कब किया था? वो क्या था 26 अक्टूबर 1947 को, 26 ऑफ अक्टूबर 1947 में, ठीक है, याद रखना। Who is Sheikh Abdullah, ठीक है, He is the great, uh, grandfather of Omar Abdullah and the father of the, um, Farooq Abdullah, ठीक है। एंड आल्सो, uh, ये फर्स्ट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे। क्या थे? First elected prime minister, prime minister थे, first elected prime minister of J and K, जब खुद की कंट्री थी यहाँ पे, ठीक है, तब की बात है, ठीक है। और इन्होंने all J and K Muslim conference बनाई थी। क्या बनाई थी? ऑल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, ठीक है, all J and K Muslim conference, जिसका बाद में जाके नाम चेंज हुआ, लेटर उसको रीनेम किया गया और उसका नाम था Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir national conference, इसे शॉर्ट में एनसीबी कहते हैं, ठीक है। इसका रेड फ्लैग है, इसमें हल्का निशान होता है। उसके बाद करण सिंह की बात करें तो करण सिंह की अगर बात करेंगे तो करण सिंह फर्स्ट सदरे रियासत, फर्स्ट एंड लास्ट सदरे रियासत भी थे, ठीक है, जिसे गवर्नर भी कहते हैं और गवर्नर भी रही यहाँ पर, ठीक है। और ये एक इंडियन पॉलिटिकल और फिलोसफर भी थे और डिसेंडेंट थे, ठीक है, डोगरा रूलर के, याद रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है who is the author of the book my experiment with the truth, ठीक है, इस बुक का ऑथर कौन है? My experiment with the truth किसने लिखा है? किसने लिखा? महात्मा गांधी ने। किसने लिखा? महात्मा गांधी ने। अच्छा, आप मुझे एक फेमस बुक का नाम बताएं जो कि एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखी थी, जो उनकी ऑटोबायोग्राफी भी थी। क्या थी? ऑटोबायोग्राफी। कौन सी बुक है वो? वो है विंग्स ऑफ फायर, सबको पता है विंग्स ऑफ फायर, ठीक है। चलिए, चार्ल्स डार्विन कौन था? ये एक माना जाना साइंटिस्ट था, ठीक है, याद रखना, जिसने डार्विन थ्योरी भी दी है, Darwin theory of natural selection, Darwin theory of natural selection, जिसमें उसने कहा था कि नेचर फिटेस्ट जो है ना, नेचर कहता है कि ओनली फिटेस्ट can survive, कि सिर्फ फिटेस्ट सर्वाइव कर सकते हैं, बाकी नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि Ajatashatru belong to the which dynasty, किस डायनेस्टी से ये बिलोंग करता था? तो ये हरि क्या था, हरियनका डायनेस्टी से बिलोंग करता था। किससे बिलोंग करता था? हरियनका डायनेस्टी से बिलोंग करता था, ठीक है, याद रखेंगे आप। नाम क्या था डायनेस्टी का? हरियनका, ठीक है। अच्छा, अशोका किस डायनेस्टी से बिलोंग करता था? मौर्यन डायनेस्टी से, थर्ड मेन रूलर था उसका। अगला क्वेश्चन है who among the following attain nirvana under a peepal tree, ठीक है, बोध गया कौन थे? महात्मा बुद्ध, गौतमा बुद्ध, ठीक है, जहां पे उनको निर्वाणा हुआ था, या कह सकते हो इनलाइटमेंट, ठीक है, इनलाइटमेंट। आपके लिए होमवर्क है कि उनकी इनलाइटमेंट के लिए कौन सा सिंबल यूज किया गया है, ठीक है, और बर्थ के लिए कौन सा सिंबल यूज किया गया, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है। Who is Mahavira? Mahavira कौन थे, जल्दी से बताएं, महावीरा कौन थे, ठीक है। अगर बात करूं महावीरा को वर्धमाना भी कहते हैं, क्या बोलते हैं? वर्धमाना, ठीक है, क्या बोलेंगे? वर्धमाना, ठीक है। और साथ में ये फाउंडर हैं, क्या हैं? फाउंडर हैं जैनिज्म के, और ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकरा भी हैं। कहाँ पैदा हुए? वैशाली में। कहाँ पैदा हुए? नोट कर लें, वैशाली में पैदा हुए थे। वैशाली कहाँ है? बिहार में था, ठीक है, याद रखेंगे। और ऋषभनाथा कौन थे? ऋषभनाथा जो थे ये फर्स्ट तीर्थंकारा थे, फर्स्ट तीर्थंकारा थे, और इनका बर्थ सिंबल जो था वो क्या था? बुल था, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Kalidas was one of the nine Jains during the period of, ठीक है, किसके पीरियड में नाइन जेम में से एक था? वो था चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम का, ठीक है, याद रहेगा आपको। चलिए अगला question, first round table conference was held in, first round table conference कहाँ हुई थी? लंदन में हुई थी। कहाँ हुई थी? लंदन में हुई थी। कब हुई थी? डेट कमेंट करें आप, ठीक है, तो ये भी आपका कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट करेंगे, ठीक है। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को करने के लिए कौन से पैक्ट को किया गया था? ठीक है, वो था गांधी एंड इरविन पैक्ट। कौन था? गांधी इरविन पैक्ट था, ठीक है, कौन था? गांधी इरविन पैक्ट, ठीक है। उसके बाद सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कब हुई थी वो भी आप कमेंट करेंगे। एक और question, first round table conference को किस किस ने ज्वाइन किया था? आईएनसी ने सीधा सीधा इसको रिजेक्ट कर दिया था। हिंदू महासभा कौन कौन जाके दर उसमें ऐड हुआ था? हिंदू महासभा, ठीक है, एक हिंदू महासभा थी, हिंदू महासभा, और साथ में अंबेडकर, कौन था? अंबेडकर, ठीक है, और साथ में कौन था? एक और था, कौन? मुस्लिम लीग, ठीक है, इन सब ने ज्वाइन किया था, ठीक है, मुस्लिम लीग याद रहेगा आपको। और साथ में एक क्वेश्चन और पूछता है कि तीनों में जाके कौन जाके शामिल हुआ था, तीनों की तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कौन शामिल हुआ था? वो हुए थे रविंद्रनाथ टैगोर। कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, याद रहेगा आपको, ये तीनों में जाके शामिल हुए थे, ठीक है। चलिए next question, who was the propounder of big bang big bang theory? तो कौन थे? जॉर्ज लैमेट्रे, ठीक है। बिग बैंग है क्या, एक बड़ा सा धमाका हुआ था और उससे ज़मीन के बहुत सारे पीसेस बन गए थे और उन्हीं पीसेस को जाके बाद में जाके उनसे सन, स्टार्स और मेटेरॉइड्स वगैरह, प्लैनेट्स वगैरह सब चीज़ें बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि which among the following convert mechanical energy into electrical energy. तो इसको ऑप्शन के बिना करने की बात करेंगे। यहाँ पर बात करते हैं मैकेनिकल एनर्जी। हम घरों में जनरेटर का यूज करते हो, जनरेटर का सेकंड नेम है डायनेमो, जिसमें आप तेल डालते हो वो मैकेनिकल वर्क करता है और मैकेनिकल वर्क को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है, इसको जनरेटर भी कहते हैं। डायनेमो और जनरेटर दोनों एक ही नाम है, ठीक है। तो इसका आंसर यही रहेगा। चलते हैं ऑप्शन पे, ठीक है। चलिए ऑप्शन आपके सामने है, तो इधर डायनेमो ही दिया है, तो डायनेमो को इलेक्ट्रिक जनरेटर भी कहते हैं, ठीक है। पंप क्या करता है मुझे बताएं। जब पंप पंप की बात करेंगे तो पंप पंपिंग ही करेगा, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। इलेक्ट्रिक मोटर क्या करती है? इलेक्ट्रिक मोटर इलेक्ट्रिक एनर्जी को कन्वर्ट करती है मैकेनिकल में। इलेक्ट्रिक को किसमें चेंज करती है? मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, याद रखना, ठीक है। चलिए अगला question, who is associate with the discovery of electron? कौन था? जे जे थॉम्सन। कौन था? जे जे थॉम्सन। न्यूट्रॉन किसने डिस्कवर किया है? ठीक है, न्यूट्रॉन किसने डिस्कवर किया? चैडविक ने। किसने डिस्कवर किया है? चैडविक ने, ठीक है, याद रखना। आपके लिए एक छोटा सा है कि प्रोटॉन किसने डिस्कवर किया? Who discover proton, ठीक है, सिंपल सा ही है, आप जल्दी से ढूंढ लोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे, नेक्स्ट क्वेश्चन एक और है, विलियम रोंटगन ने क्या दिया था आपको? एक्सरे। क्या दिया था? एक्सरे। किसने दिया है? विलियम रोंटगन ने। ये भी पढ़ा हुआ है, क्वेश्चन पूछा गया पहले से, ठीक है। Which among the following acid is present in lemon and orange? कौन सा पाया जाता है? सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड पाया जाता है, याद रखेंगे आप, ठीक है। टार्टरिक कौन से में पाया जाता है ये आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। इसी तरह से आपकी और भी ज़्यादा अच्छे से तैयारी हो जाएगी। अगला है Dronacharya award is related to, किसको दिया जाता है? स्पोर्ट्स को। द्रोणाचार्य गुरु थे और गुरु वाला अवार्ड जो है वो आ, मतलब द्रोणाचार्य एक गुरु थे, उनके नाम से ही अवार्ड दिया जाता है, तो वो स्पोर्ट्स कोचिंग के लिए दिया जाता है, जो स्पोर्ट्स मतलब स्पोर्ट्समैन के जो कोच रहते हैं उनके लिए दिया जाता है, ठीक है, याद रखेंगे आप। चलिए, grand slam is related to which sport? ये लॉन टेनिस के साथ रिलेट करता है, ठीक है। तो normal temperature of human body कितना होता है? वो 78। कितना होता है? 78। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये क्वेश्चन आपके काम आएंगे। सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.